जाती बार जनगर्णा का सबाल अब मुख्यधारा की पार्टियां उठा रही है पहले वस्पा उठाती थी, सपा उठाती थी, राजद उठाते थे लेकिन कहा जाता था ये जातिगत पार्टियां है लेकिन अब मुख्यधारा की पार्टि का नेता उठा रहा है ये देश की राजनीती में एक बहुत बड़ी करवट का साथ, काफी समय से ये समझ रही है, कि अब दलिट समाज में वर्गी करने की आवश्रक्ता है, चूँकि हर जगए, हर राज्ये में कुछ ऐसी जातियां समाज हैं, जो आरक्षन का लाब बहुत कम उठाबा, ऐसी अगर मैं पलटके आप मुझे कहें कि तेरी तो जाती नहीं पता, इसका मतलब कहा क्या जा रहा है, उसको उस व्यक्ति को कहा जा रहा है, तेरा खून क्या है हमें पता नहीं है, हमारे समाज में किसी व्यक्ति को सबसे बड़ी गाली यही है, कि तेरी तो जात क्या है, पता कुल मिला के इस जज्जमेंट का विरोध नहीं होना चाहिए और वजह ये है ये जज्जमेंट दलिद समाज का जो सबसे दबा हुआ वर्ग है उसके पक्ष में दिया गया है और मैं समझता हूँ समाजिक न्याय की अवदहरना में किसी भी पायदान के नीचे से नीचे वाले वर्ग को अगर कुछ भी मिलता है उसका विरोध नहीं करना चाहिए क्रीमी लेयर का विचार जो जो जोड़ा गया है वो मेरे ख्याल से आटपटा है उस विचार के बारे में और ये तो जज्जमेंट भी नहीं है दरसल लेकिन उसके बारे में मेरी रिजर्वेशन्स हैं औ को आज की स्थिति में ऐसी समाज के लागु नहीं किया जाना जाएं आए क्रीमी लेयर के पहचान कैसे होगी दो अलग चीज़ें हैं मैं समझता हूं कि इस जज्जमेंट के बारे में इतनी कम सूचना लोगों को है कि हम सही चीज़ों को घालमेल कर दे दें दो अलग बाते है एक है वरगी करण वरगी करण में ये कि कौन सी जातियां अपेक्शाकरत जादा पिछड़ी है और कौन सी जातियां अपेक्शाकरत कम पिछड़ी है यह बहुत आसान काम है यह किया जा सकता है क्योंकि इसके सेंसस के आकड़े उपलब्द हैं किसी भी राज्ये के आकड़ कम मिला है और किनको बहुत कम मिला है जो क्रीमी लेयर है वो बिलकुल एक अलग अवधारना है वो जातियों के बारे में नहीं है क्रीमी लेयर व्यक्तियों के बारे में है परिवारों के बारे में है जिसे OBC पर लागू किया गया था OBC पर क्रीमी लेयर लागू करने का तर्क मुझे समझ आता है लेकिन फिलहाल ऐसी वर्ग उस स्थिती में नहीं पहुचा है कि उस पर क्रीमी लेयर के अभधारना को लागू किया जाए तो मेरी अपनी मान्यता है कि वर्गी करन का विरोध नहीं होना चाहिए लेकिन क्रीमी लेयर की धारना अभी लागू नहीं होनी चाहिए बहुचन समाज के तमाम नेता हो सामने आ रहे हैं चाहिए बियस्पी सुप्रीम हो मायावति हो चंदर शेखर हो चिराग पासवान हो वो कह रहे हैं कि यह आरक्षण खत्म करने की साजिश है मैंने सुनी उनकी बात लेकिन जब भी ऐसी बात हो याद रखिए यह प्रश्ण जो सुप्रीम कोड के सामने था यह दलित बनाम बाकी समाज का प्रश्ण नहीं था यह प्रश्ण था दलित बनाम महादलित का बनाम तो नहीं है, दलित और महादलित में जो अंतर है उसका है, इसलिए मैं महायवती जी की बात को सुनना चाहूंगा, मैं चिराग पासवान जी की बात को सुनना चाहूंगा, लेकिन साथ साथ में उनकी बात भी सुनना चाहूंगा, जिनके लिए केस था ये, बालमी की समा भुईया समाज, मांग समाज, मादिगा समाज, उनकी बात क्या है, जज्मेंट उनके लिए है, इसको एशे पेश किया जा रहा है, जैसे ये आरक्षन देश में होना चाहिए या नहीं, होना तो चाहिए, पर क्या आरक्षन के भीतर उनके लिए बर्गी करन होना चाहिए, जि दलिट समाज में भी ऐसा बर्गी करन होना चाहिए मेरी काफी समय से ये समझ रही है कि अब दलिट समाज में बर्गी करन की आवशक्ता है चूंकि हर जगए हर राज्य में कुछ ऐसी जातियां समाज है जो आरक्षन का लाब बहुत कम उठा पाई है अब इसमें दूसरों का दोश नहीं है उनके पास शिक्षा के अवसर नहीं थे तमाम दिक्कते रही लेकिन उन्हें किसी अब एक सब कोटा की आवशक्ता है और अब जब कि सुप्रीम कोट ने उसको स्वीकार कर लिया है तो उसका स्वागत किया जाना जा है भारत बंद का एलान है और जो महोल बन रहा है उसमें दलित खेमे में वापस में बटवारा दिख रहा है साफ नजर आ रहा है कि दलितों में ही बटवारा लग रहा है इस बटवारे को मुझे नहीं लगता दलित खेमे में बटवारा है है लेकिन बटवारा हो सकता है अगर कुछ खास तेने की राजनीती की गई तो मेरे विचार से इस बटवारे को तोड़ने का सबसे सरल तरीका ये है कि जिन समाज जिन जातियों को दलित समाज में अपेक्शाकृत बेहतर अफसर मिले उसके नेता आगे बढ़के कहें कि हां दुसरों को नहीं मिले मैं आपके लिए खड़ा हूँगा ना बटवारा समाप्त हो जाएगा अगर वो कहें कि नहीं ने इनको क्यों मिलना चाहिए तब तो बटवारा होगा ना मैं समस्ता हूं जब बाबा साहब को याद रखें जब बाबा साहब ने आजादी के आंदोलन के दौरान पिछड़े दलित सब्वर्ग का सवाल उठाया था जिसे उन दिनों डिप्रेस्ट क्लासिस कहा जाता था तो लोगों ने यही कहा था बांटने की कोशिश कर रहा है देश बढ़ जा जाए उनका सामना किया जाए और अगर मायवती जी जैसे नेता खुद चार कदम आगे बढ़के कहें कि मैं जानती हूं कि बालमी की समाज को बहुत कम मिला है जो सचा ही है और वो कहें कि हां उनको आज अगर मिल रहा है तो मैं तो अपनी प्रफ से एक परसंट जादा देन आपातकाल तो उन्होंने कहा क्यों यह आपातकाल बन गया है इसका तरक मैं जानना चाहता हूं याद रखी फिर मैं कहता हूं जिस तरह से जो सब तरक आरक्षण के पक्ष और विपक्ष में दिये जाते थे आज वही सब तरक बरगी करन के पक्ष विपक्ष में दिये जा रहें जो ठीक नहीं है इस मुद्दे के अलावा संसद में जो है राहूल गांधी की जाती पूछी गई और उसके बाद क्या लगता है कि समाजिक निया की बाते होने लगी है संसद तक अभी दौर नहीं बना है वक्त लगेगा लेकिन कम से कम जातीगत आरक्षण का जातीगत जनगणना का सवाल उठने लगा है और मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छी बात है इस देश में कि जाती बार जनगणना का सवाल अब मुख्यधारा की पार्टियां उठा रही है पहले वस्पा उठाती थी सपा उठाती थी राजद उठाते थे लेकिन कहा जाता था ये जाती गत पार्टियां है लेकिन अब मुख्यधारा की पार्टि का नेता उठा रहा है ये देश की राजनीती में एक बहुत बड़ी करवट का संकेत है लेकिन सर उठा तो रहे मुद्दे लेकिन जाती जनगणना का अश्वासन देने के बजाए तो ये पूछा जा रहा है अगर मैं पलट के आप मुझे कहें कि तेरी तो जाती नहीं पता इसका मतलब कहा क्या जा रहा है उसको उस व्यक्ति को कहा जा रहा है तेरा खून क्या है हमें पता नहीं है हमारे समाज में किसी व्यक्ति को सबसे बड़ी गाली यही है कि तेरी तो जात क्या है पता नहीं है उनके एक जाती है अहंकार का प्रतीक है लोक तंत्र बड़ो बड़ों का अहंकार तोड़ो देता है ये भी तोड़ देगा एक आखरी सवाल सर बीजेपी अभी तक जो आवाजे उठ रही है बीजेपी नहीं लग रहा है कि वो इनके हाथ में आएंगे लेकिन क्या लगता है कि उन्हें आखिर कार आना पड़ेगा ये जाती जन्गर्णा के मुद्दे पर या समाजी के मुद्दे पर मैं समझता हूँ अब जब कि कॉंग्रेस ने इस मुद्दे को उठा दिया है और चुनाव के बाद ये सपष्ट है कि ये केवल चुनावी मुद्दा नहीं था कॉंग्रेस अभी भी उस पे कायम है राउल गांदी कायम है बोल रहे है बीजेपी के पास कुछ समय तो टा ले जाएगी लेकिन आप देखते जाएए गोंफिर के बीजेपी भी सेजंडा पर आएगी क्योंकि वोट तो उसे भी चाहिए शुक्रिया सुक्राइब